तो इसमें हम बात करेंगे टॉप फिफ्टी प्रश्न राजस्थान GK के। सबसे पहला प्रश्न है अपने पास, राजस्थान का भीष्म कहा जाता है, तो आंसर हो जाएगा कंवर चूड़ा को, ठीक है। कंवर चूड़ा को राजस्थान का भीष्म कहा जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है, राणा प्रताप के वफादार घोड़े का नाम था, तो आंसर हो जाएगा चेतक, ठीक है। नेक्स्ट है, राजस्थान का मरुस्थलीय प्रदेश भूगर्भीय दृष्टि से किस प्राचीन भूखंड भूखंड का भाग है? तो आंसर हो जाएगा टेथिस सागर का, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न है, राजस्थान की उत्तर से दक्षिण लंबाई कितनी है? तो आंसर हो जाएगी 826 किलोमीटर, ठीक है। राजस्थान की उत्तर से दक्षिण की लंबाई है 826 किलोमीटर। नेक्स्ट प्रश्न है, राजस्थान का भौगोलिक क्षेत्रफल कितना है? तो आंसर हो जाएगा तीन लाख बयालीस हज़ार दो सौ उनतालीस वर्ग किलोमीटर, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न है, हुरडा सम्मेलन का नेतृत्व किसने किया था? तो आंसर हो जाएगा मेवाड़ नरेश जगत सिंह ने, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न है, राजस्थान के किस क्षेत्र में विंध्य पठार का विस्तार है? तो आंसर हो जाएगा दक्षिणी पूर्वी, ठीक है। नेक्स्ट है, अरावली श्रेणी की दूसरी अधिकतम ऊंचाई की चोटी है, तो आंसर हो जाएगा शेर। नेक्स्ट प्रश्न है, राजस्थान में अरावली पर्वत श्रृंखला का विस्तार है, तो यह है पश्चिम से उत्तर पूर्व तक, ठीक है। नेक्स्ट है दसवां प्रश्न, राजस्थान की सबसे प्राचीन पर्वत श्रृंखला है, तो आंसर हो जाएगा अरावली पर्वत श्रृंखला। नेक्स्ट प्रश्न है ग्यारहवा, पृथ्वीराज रासो का रचनाकार था, तो इसका आंसर हो जाएगा चंद्रबरदाई, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न है, राजस्थान का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर गुरु शिखर है, जिसकी ऊंचाई कितनी है? तो इसकी ऊंचाई कितनी है? 1722 मीटर, ठीक है। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करना। जोधपुर नगर का संस्थापक था राव जोधा, ठीक है। नेक्स्ट है चौदहवां प्रश्न, भोज परमार की रचना सरांगण सूत्रधार किस विषय से संबंधित है? तो यह है स्थापत्य शास्त्र से संबंधित, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न है, मेवाड़ के इतिहास में सर्वप्रथम सोने के सिक्के जारी करने वाला कौन था? तो बप्पा रावल ने सर्वप्रथम मेवाड़ के इतिहास में सर्वप्रथम सोने के सिक्के जारी किए थे, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न है, बीकानेर के राठौर वंश का संस्थापक कौन था? तो आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, भक्ति रस कवित्री मीराबाई थी, ये एक राजपूत शासक की पत्नी थी, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न है, कीर्ति स्तंभ प्रशस्ति के रचयिता थे जेता, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न है, राजपूतों के किस वंश ने जयपुर रियासत पर शासन किया था? तो आंसर हो जाएगा खचावा, ठीक है। संगीत सार के लेखक हैं सवाई प्रताप सिंह, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न है, किसने जयपुर नगर की 1727 में स्थापना की थी? तो आंसर हो जाएगा सवाई जय सिंह, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न है बाईसवां, राजस्थान की सबसे बड़ी खारे जल की झील है? तो सांबर झील है, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न है, राजस्थान का अबुल फजल किसे कहा जाता है? तो मुहणोत नैणसी को राजस्थान का अबुल फजल कहा जाता है। राजस्थान में नवाबों की नगरी के नाम से विख्यात हैं तो टोंक टोंक जिले को राजस्थान के नवाबों की नगरी के नाम से जाना जाता है। दिल्ली का यानी बाद की दिल्ली की स्थापना किसने की? तो तोमर ने, ठीक, तोमर वंश ने, ठीक है। पन्ना धाई ने अपने पुत्र का बलिदान कर किसकी जान बचाई? तो आंसर हो जाएगा उदय सिंह, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न है, प्रतिहार वंश का सर्वश्रेष्ठ शासक था? तो आंसर हो जाएगा मिहिरभोज। मिहिरभोज प्रतिहार वंश का सर्वश्रेष्ठ शासक था। नेक्स्ट प्रश्न है, चौहान वंश के रणथंभौर शाखा का संस्थापक कौन था? तो गोविंद राज था, ठीक है। राजस्थान का सर्वाधिक साक्षरता दर वाला जिला कौन सा है? तो कोटा। नेक्स्ट प्रश्न है, राजस्थान में सबसे कम जनघनत्व वाला जिला है? तो आंसर हो जाएगा जैसलमेर, ठीक है। बकरी विकास केंद्र कहाँ कहाँ है? कहाँ है? तो बीकानेर, ठीक है। राजस्थान में मरु विकास कार्यक्रम शुरू हुआ था 1977 से लेकर 78 तक, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत का कितना परसेंट ऊँट केवल राजस्थान में पाया जाता है? तो भारत में, भारत का पैंसठ परसेंट ऊँट राजस्थान में पाया जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है, रामसागर वन विहार कहाँ स्थित है? तो आंसर हो जाएगा धौलपुर में। नेक्स्ट प्रश्न है, महाराणा प्रताप की जन्मस्थली है? तो कुंभलगढ़, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न है, राजस्थान का सर्वाधिक आर्द्र स्थान है? तो आंसर हो जाएगा माउंट आबू, ठीक है। राजस्थान में सती प्रथा सर्वप्रथम निषेध की गई थी जयपुर में, ठीक है। राजस्थान का राज्य पक्षी है। दोस्तों वीडियो लंबा होने की वजह से अधिक टाइम हो जाएगा तो मैं जल्दी जल्दी प्रश्न कर रहा हूँ। राजस्थान का राज्य पक्षी है कौन सा है? गोडावण, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न है, अग्नि नृत्य का उद्गम राजस्थान में किस जिले से हुआ? तो जैसलमेर। राजस्थान का वह नगर जहाँ हवाई अड्डा नहीं है वह है अजमेर। नेक्स्ट प्रश्न है, राजस्थान का कौन सा निर्माण उद्योग अधिक विकसित है? तो कपड़ा उद्योग ज़्यादा विकसित है, ठीक है। राजस्थान में पत्रकारिता का पितामह के नाम से जाने जाते हैं तो आंसर हो जाएगा पंडित झंवरलाल शर्मा। नेक्स्ट प्रश्न है, राजस्थान में मृदा के खिलौने बनाने के लिए प्रसिद्ध है शाहपुरा, ठीक है। दोस्तों ये टॉप फिफ्टी क्वेश्चन है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करना। धन्यवाद, जय हिंद।